दिल्ली के रामलीला मैदान में इंडिया ब्लॉक की लोकतंत्र बचाओ महारैली चल रही है। लोकसभाचुनाव से पहले विपक्षी गटबंधन की ये पहली बड़ी रैली है। सोनिया प्रियंकार राहुल उधव ठाकरे अखिलेश यादर सीताराम येचुरी महबुबा मुफ्ती फारुग अब्दुल्ला के अलावा अर्विंद केजरिवाल की पत्नी सुनीता और हेमंत सोरेन की पत्नी कलपना भी पहुची। रैली को सबसे पहले उधव ठाकरे निसम बोधित किया। उधव ने कहा कलपना सोरेन और सुनीता केजरिवाल हमारी बहन है। जब इस ताना शाहिस सरकार के खिलाफ हमारी बहने रड़ रही हैं तो हमारे जैसे भाई कैसे पीछे रह सकते हैं। भाजपा को मैं चुनाती देता हूँ कि आप अपने बैनर पर लगा दो कि BJP के साथ जो पार्टी है वो ED, CBI और IT है। सुनीता जीये, आप चिंता मत करो, सिर्फ हमें नहीं पूरा अपना देश हिंदुस्तान आपके साथ में हैं। देश में जो स्थिती हैं, मैं दोहराना नहीं चाहूंगा। एक कुछ दिन पहले आशंका थी कि क्या हमारा देश तानाशाई के ओर चल रहा है। लेकिन अब वो आशंका नहीं रही, अब वो सच्चा ही है। अगर बीजेपी सरकर कोई से लगते होगा, लग रहा होगा, कि अर्विन जी को IRS किया, हेमन जी को IRS किया, तो लोग डर जाएंगे। लेकिन उनको अज तक पता नहीं, उन्होंने अपने देश वासियों को कभी पहिचाना नहीं। मेरे भारत का हर कोई डरने वाला नहीं, लडने वाला है, और अगर हिम्मत हैं, तो बाकि आपकी सारी एजन्सिज हैं, ED, CBI, Income Tax, जैसे हम इंडिया घटबंदन बना कर सबके सामने आएं हैं, अगर आपने हिम्मत हैं, तो बीजेपी को मैं कहता हूँ, चुनोती देता कि बाकी सारी लोगों को छोड़ दो, आप सिधा आपके बैनर पर लगा दो, कि बीजेपी के साथ जो तीन साथी पार्टी हैं, वो ED, Income Tax और CBI हैं, लेकिन अब समय आया है, कितने दिन तक हम उनके आलोचना करते रहेंगे, अब तो उनका सपना इस हैं कि 400 पार, मैं पूरे अब वो समय आया है, कि एक पार्टी और एक व्यक्ति की सरकार नहीं चलेगी, पूरे देश को मैं आवाहान करता हूँ, कि हम सब को अब चाहिए, मजबुत देश चाहिए, और मिली जुली सरकार हमें लानी ही होगी केजरिवाल की पतनी सुनिता केजरिवाल ने रैली को संबोधित करते हुए कहा, मोदी जी ने मेरे पती को जेल में डाल दिया, क्या उन्होंने ठीक किया, आपके केजरिवाल को जादा दिन तक ये जेल में नहीं रख पाएंगे, आपके केजरिवाल शेर हैं, करोडों तीसरा हर गाव महले में शांदार सरकारी स्कूल, चौथा हर गाव और महले में क्लीनिक, जिले में मल्टी स्पेशालिटी अस्पताल, पाचवा, किसानों को MSP और छठा दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्चा भाई चारा होगा, आज में देश के 140 करोर लोगों को ऐसा भारत बनाने के लिए आउहान करता हूँ, यदि आप सब इंडिया गढ़ बंदन को मौका देते हैं, जिम्मेदारी सौपते हैं, तो हम सब मिलकर ऐसे महान राश्र का निर्मान करेंगे केवल नाम में इंडिया गढ़ बंदन नहीं है, दिल में इंडिया है, दिल में मैं इंडिया गढ़ बंदन की ओर से आज 140 करोर लोगों भारत बासियों को शे गारंटी देता हूँ पहली, पूरे देश में 24 घंटे बिजली का इंतजाम करेंगे कहीं कोई पावर कट नहीं होगा मंजूर है दूसरा पूरे देश के गरीबों की बिजली फ्री करेंगे मंजूर है तीसरी हर गाउं और हर महले में शांदार सरकारी स्कूल बनाएंगे अब गरीबों और अमीरों के बच्चों को अच्छी और एक समान सिक्षा मिलेगी होना चाहिए चोथा हर गाउं और महले में महला क्लीनिक बनाएंगे हर जिले में शांदार मल्टी स्पेशलिटी सरकारी अस्पताल बनाएंगे देश के हर वैक्ति के लिए शांदार और फ्री इलाज की विवस्था करेंगे मंजूर है पाच्वी किसानों को स्वामी नाथन आयोग के मुताबिक सही फसलों पर MSP निधारित करके उनको फसलों के पूरे दाम दिलवाएंगे मंजूर है च्छटी दिली के लोगों ने 75 साल से अन्याय सहा है देश के अन्य राज्यों की तरह अपेक्षा उनके अधिकार बहुत कम है उनकी चुनी हुई सरकार पंगू है यह अन्याय हम समाप्त करेंगे दिली वाज्यों को उनका हग दिलाएंगे दिली को पूर्ण राज्य का दज्जा दिलवाएंगे मंजूर है मैं आज ये अलान करने के लिए अपने सभी इंडिया कटबंदन के साथियों से माथी मांगता हूँ क्योंकि ये अलान करने के पहले मैंने उनसे उनकी अनुमती या सहमती नहीं ली जेल में हूँ इसलिए सहमती लेना संभाव नहीं था उमीद करता हूँ कि किसी को इस पर आपती नहीं होगी ये सभी छे कारंटी हम पाक साल में पूरी करेंगे वही ब्रिश्टा चार की मामले में जेल में बंद ज्ञारखन के पूर्व मुख्य मंतरी हेमंत सोरेन की पतनी कलपना सोरेन ने कहा आज यहां उम्रा जल सहलाब इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग तंतर को खत्म करने के लिए जिस तरीके से ताना शाह ताकतों ने अपने कदम बढ़ाए हैं उसका अंत जनता इस चुनाव में कर देगी आज यह उम्रा एस्ति हास्ति की समयदान में सेलाब इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग तंतर को खत्म करने के लिए जिस तरीके से ताना शाह ताकतों ने अपना कदम बढ़ाया है उसको अंद करने के लिए ये संकल्ब सभा यहाँ पे अमंत्रित हुई है जिसमें आप सभी जन भारत के हर एक देश हर एक प्रांच से आई हुए हैं आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत बढ़ाई कि आपने हमारी ताकत को इंडिया गडबंदल की ताकत को बढ़ाया है आपके यहां उपस्तित होने से हम सब मंचा सीन जितने पार्टी के कारी करता है पार्टी के वान्य गंड है सभी को ताकत मिलती है क्योंकि हमारी ताकत आप सब यहां भारत की 140 करोड की जनता है जिनका बहुमत जिनका सिम्मत जिनका ताकत हम सभी को मिला है आज भारत में बाबा साहिब जी के सम्विधान के प्राप्त जितनी भी ग्यारंटियां हैं उन सभी को NDA सरकार के दवारा उसे नश्च किया जा रहा है इनकी ग्यारंटियों की ग्यारंटि गौन लेगा जिनोंने एक-एक करके हमारे समविधानिक संस्थाओं के महारैली को संबोधित करते हुए बिहार के पुर्व उपमख्य मंतरी वा आरजेडी नेता तेजिस्वी आदव ने कहा हम लोगोंने पहली रैली पटनामे की दूसरी मुंबई में और तीसरी दिल्ली में हो रही है देश के कोने कोने में जहां भी हम जा रहे हैं वहाँ जनता का साथ मिल रहा है जिस हिसाब से देश को बातने का काम किया जा रहा है नफरत की राजनीदी की जा रही है हम चाहते हैं कि इस लड़ाई में हमें आपका साथ मिले जो लोग नारा लगाते हैं अब की बार 400 पार उनका मुह है कुछ भी बोलेंगे लेकिन एक बात तय है कि जनता ही मालिक है वे भाचपा के लोग नारा लगा रहे हैं जो ऐसा लगा रहे हैं कि पहले से ही EVM सेटिंग हो हो चुकी है देश में अगोशित emergency लागू हो चुकी है देश में सबसे बड़ा कोई दुश्मन है तो बेरोजगारी महंगाई गरीवी प्रधान मंत्री मोधी ने कोई नौकरी नहीं दी सब कुछ का नीजी करण कर दिया हम लोगों ने बिहार में 17 महीने में 5 लाख नौकरी है प्रधान मंत्री मोधी को किसानों से मिलने का समय नहीं है मोधी जी मिलेंगे तो प्रियंक का चोपड़ा से मिलेंगे किसानों से नहीं मिलेंगे और आप लोगोंने गोविंदा का फिल्म का एक गारा सुना होगा कि तुम तो धोके बाज हो वादा करके भूल जाते हो रोज रोज मोदी जी तुम ऐसा करोगे जनत जो रूट गई तो हाथ मलोगे अरे तुम तो धोके बाज हो वादा करके भाग जाते हो सपात्यक्षक लेश आदम ने कहा ये रामलीला मैदान एतिहासिक मैदान है और आज हम लोग यहां एकत्रित हुए हैं एक साथ खड़े हुए हैं तो इस मैदान से ये अलान होने वाला है कि सत्ताधारी जो दिल्ली में बैठे हैं वो अब जादा दिन नहीं रहेंगे आज हम दिल्ली आए हैं सुना है दिल्ली वाले आज दिल्ली से बाहर गए हैं दिल्ली से जो आज बाहर जा रहे हैं वो हमेशा हमेशा के लिए बाहर जा रहे हैं ये लोग भाजपा जो 400 पार का नारा दे रहे हैं अगर आपके 400 पार हो रहे थे तो आम आदमी पार्टी के नेता से आपको घबराहट किस बात की है मैं तो उस उत्तर प्रदेश से आता हूँ जहां के लोगों ने भाजपा को मौका दिया और उनका स्वागत किया लेकिन याद रहे कि उत्तर प्रदेश के लोग जो स्वागत करते हैं वो धूम धाम से विदाई भी करते हैं आपने चुने आप देखेंगे तो ये ब्रह्मान की सबसे जूठी पार्टी है ये 400 पार नहीं 400 हारने जा रहे हैं ED CBI से डरा कर सबसे जादा चंदा वसुलने का काम अगर किसी ने किया है तो वो भाजपाने किया है अतिहासिग मैदान है और आज हम लोगे खटे यां हुए हैं जब हम आज सब मिलकर के एक साथ खड़े हुए हैं तो इस मैदान से एलान होने जा रहा है कि हुक्मान जो दिल्ली में बैठे हैं वो अवजादे दिन रुकने वाले नहीं हैं आज हम लोग दिल्ली में आए हैं सुना है लोग दिल्ली वाले याद दिल्ली से बहार गए हैं यह समझ लेना हम सब लोग आने वाले हैं और दिल्ली से जो बहार का जाए रहे हैं आज वो हमेशा हमेशा के लिए बाहर जा रहे हैं राहुल गांधी ने कहा ये सम्विधान को क्यों मिटाना चाहते हैं क्योंकि ये आपका धन आप से छीनना चाहते हैं मैंने जाती जनगर्णा की बात की रोजगार की बात की क्योंकि देश के सामने यही सबसे बड़ मुद्दे हैं इसलिए अगर आप लोगों ने दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग सफल हो जाएगी और देश का समविधान खत्म हो जाएगा अगर समविधान खत्म हो गया तो देश के दिल पर बहुत बड़ी चोट होगी तो यह जो चुनाव है यह देश को बचाने का समविधान को बचाने का और गरीबों के हक को बचाने का चुनाव है आज कल आई पील के मैच चल रहे हैं देखते हो आप लोग मैच फिक्सिंग शब सुनाया आपने सुनाया जब बहिमानी से एम्पायर पर दबाव डाल कर प्लेयर को खरीद कर कैप्टन को दरा कर मैच जीता जाता है क्रिकेट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोग सबाग चुनाव है अम्पायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलाडियों को अरेस्ट करके अंदर कर दिया तो भाईयों और बेहनों ये जो चुनाव हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाव में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है देश की सबसे बड़ी ऑपोजिशन की पार्टी के सारे के सारे अकाउंट बंद कर दिये हमें कैम्पेंच चलाना है हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्कर लगवाने है सारा का सारा जो हमारे रीसोर्सिज है बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है मैं में को यह कैसे चुनाओ हो रहा है कि नेताओं को धंकाय जाता है कि पैसे दिएकर कि सरकारों को गिराय जाता है कि cannot companies ब्रुक्रेल में डाला Cities गेजेवाल जी को सोरेंजी को कि यह पूरी की पूरी मैक्ट फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है इंडिया गटबंधन की महा रैली में कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे ने भी बात कही यह मंच है अनेकता में एकता विविधता में एकता यह दर्शाने के लिए आज यह सभायो जित हुई है मैदान पर हो रही लोगतंत्र बचाओ रैली में फदारे आप सभी सातियों का मैं दिल से स्वागत करता हूँ और यह मंच है यूनिटी इन डाइवर्सिटी हमारे एकता में हमारे विविधता में एकता है यह दर्शाने के लिए आज यह जो मीटिंग यहाँ पर भुलाई है और इसके लिए मैं हमारे सभी सातियों का धन्यवाद करता हूँ न्यू वीडियोज की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन निउस को और बेल आइकन को दबाएं यह है इंदू ब्राटकास्टिंग प्राइविट लिमिटिट और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच